हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Nectar Lifescience Ltd से रिलेटेड। एक PENNY STOCK है, छब्बीस रुपए का स्टॉक है, ठीक है, और काबिलियत काफ़ी ज़्यादा है, शेयर काफ़ी यहाँ पर अट्रैक्टिव नजर आता है, जो कि आप लास्ट तक वीडियो में देखोगे तो आपको धीरे-धीरे करके यहाँ पर पता चल जाएगा, इसके पीछे का साइंस चल पता चल जाएगा कि वीडियो क्यों बना रहा हूँ, आपको उसका रिस्क पता चल जाएगा, रिवॉर्ड पता चल जाएगा, कब लेना है कब बेचना है वो भी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, ठीक है ना। ये सिंपल एजुकेशनल पर्पज से मैं आपको बताता हूँ कि कौन सी एंट्री लेवल अच्छा हो सकता है, वो मेरे पर्सनल है, आप अपनी तरफ से स्टडी कर सकते हो। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am SMALLCAP INVESTOR, जो कि हम यहाँ पर स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड ही बातें करते हैं, माइक्रो कैप शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं। तो आप यहाँ पर इसे सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें, इसे जल्दी से जल्दी दस हज़ार बनाइए और फिर टेन थाउजेंड के बाद वन लाख तक पहुंचाइए, क्योंकि काफ़ी साल हो गए हैं मेहनत करते करते और अभी भी हम छोटे ही स्केल पे बने हुए हैं। जबकि यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक्स तो एक से बढ़कर एक स्टॉक्स आपके लिए सिखाने के पर्पज से बताए जाते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, उससे पहले आपसे लाइक कमेंट शेयर करिएगा, और अगर किसी को सीखना है तो वीडियो से सीखिए, वीडियोस के अलावा किसी को बारीकियां सीखनी है, कब लेना है कब बेचना है, किस तरीके से शेयर बाजार काम करता है, तो ये नंबर है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेसिक्स टू एडवांस कोर्स कराया जाता है, जहाँ पर टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल, कब लेना है कब बेचना है, क्यों शेयर भागता है क्यों शेयर गिरता है, उसके पीछे की पूरी गणित आपको यहाँ पर पढ़ाई जाती है, पूरी साइंस आपको पढ़ाई जाती है। बीस हजार रुपये का कोर्स है और एक जनवरी दो हजार पच्चीस चौबीस से ये कोर्स पच्चीस हजार रुपये का हो जाएगा। तो आप यहाँ पर आ, क्लास को ज्वाइन कर सकते हो, ओके, बीस हजार रुपये में, और यहाँ पर सीख सकते हो। वन टू वन क्लासेस रहेगी, सीखने में मजा आएंगे, क्वेश्चन आंसरिंग होगी, आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है। और किसी भी मार्केट में काम करिएगा इस कोर्स को करने के बाद छः महीने से एक साल का एक्सपीरियंस लिएगा, पैसे पीछे ही दौड़ेंगे, याद रखिएगा। थ्री मंथ्स के हैंड होल्डिंग ऑनलाइन नोट्स दिए जाएंगे, स्ट्रेटेजी जो मैं यूज करता हूँ, किस तरीके से शेयर को चूज करता हूँ, वो सब चीज आपको पता चलती हुई नजर आएगी। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्टर लाइफ साइंस कंपनी करती क्या है उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। तो Nectar Lifescience is a primary engage in the development, manufacture and marketing of various active pharmaceutical ingredients. तो एपीआई से रिलेटेड कंपनी काम करती है। uh, यहाँ पर हम बात करें कंपनी यहाँ पर फार्मास्यूटिकल्स बिजनेस में है, यहाँ पर आप देखेंगे, ठीक है ना। और यहाँ पर शेयर का प्राइस कितना है, छब्बीस रुपये है। और कुछ जानना है इस शेयर से रिलेटेड तो यहाँ पर थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पता चलेगा कि हाई क्वालिटी यहाँ पर सिफेलोस्पोरिन इंटरमीडिएट, जो कि यहाँ पर आप नाम देख लीजिएगा, ठीक है ना। इन सभी आ, ये जो केमिकल्स है, जो यहाँ पर एपीआईज है, उसमें ये कंपनी काम कर रही है। न्यू प्रोडक्ट्स में ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। ज्योग्राफिकल प्रेजेंस की बात करें तो ये एक लीडिंग प्लेयर है in API segment. As well as बात करेंगे तो बीस स्टेट्स में इंडिया के ये काम करता है, पचहत्तर कंट्री में ये कंपनी काम करती हुई नजर आ रही है, ठीक है ना। अच्छा खासा इनका बिजनेस मॉडल है, एक्सपोर्ट से थर्टी नाइन परसेंट की रेवेन्यू है और यहाँ पर आ, और कभी कभी 45 भी हो जाती है। तो अच्छी खासा एक्सपोर्ट करते हुए नजर आ रही है। मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज देख सकते हैं, 13 मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है, ठीक है। कंपनी अच्छा खासा काम कर रही है, अवार्ड्स मिलते रहते हैं। ओवरऑल बात करें तो कंपनी यहाँ पर अच्छी नजर आ रही है। यहाँ पर आप बिजनेस एरिया देखना चाहते हैं, एपीआई में कंपनी फॉर्मुलेशन में एम्प्टी हार्ड जेलेटिन कैप्सूल, जो कैप्सूल बनते हैं, ठीक है, और उसके बाहर का जो प्लास्टिक जैसा होता है जिसे आप, जिसमें दवा अंदर दवाइयाँ होती है, वो कैप्सूल जो ऊपर के होते हैं, वो एक कंपनी बनाती हुई नजर आती है। तो अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है, ठीक है ना। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो ये है ना, ये कम, यही कंपनी बनाती है। इसके अलावा सन फार्मा भी बनाती है। फॉर्मुलेशन की बात करें, फॉर्मुलेशन ये बनाते हुए नजर आते हैं। एपीआई की बात करें, कंपनी एपीआई के बिजनेस में। तो ओवरऑल बात करेंगे तो ओवरऑल बिजनेस काफी अच्छा है। और आप देख रहे हैं फार्मा का इंडेक्स कहाँ चल रहा है, ठीक है, अच्छा खासा फार्मा का इंडेक्स चलता हुआ नजर आ रहा है। क्लाइंट की बात करें, अच्छा खासा आई थिंक क्लाइंट भी होंगे क्योंकि एक्सपोर्ट कर रही है तो कोई बड़ी छोटी बात तो होगी नहीं। बात करते हैं कंपनी की, तो सबसे पहले माइक्रो कैप शेयर है, 584 करोड़ रुपीस का मार्केट कैप है। ऐसे ही शेयर होते हैं जो भागते हैं तो अच्छा खासा RETURN देते हैं, जब गिरते हैं तो उस तरीके से गिरते भी है, ठीक है ना, बट सही टाइम पे एंट्री हो जाए तो पैसा ही बनेगा, ऑब्वियस सी बात है, लॉस नहीं होगा। शेयर प्राइस कितना है, 26, बुक वैल्यू देखिए 47, लगभग लगभग सेवेंटी एटी परसेंट ऊपर ही यहाँ पर नजर आती है, तो बुक वैल्यू काफी ज्यादा है, ठीक है। एक रुपए की फेस वैल्यू है, तीस रुपए का हाई इसने 52 वीक लगाया है। एज वेल एज डेट की बात करें 64% का डेट है। लॉन्ग टर्म का विजन हमारा है नहीं, ठीक है ना। प्लेजिंग की बात करें 100% शेयर प्लेज कर रखे हैं, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है। तो नेगेटिव पॉइंट बहुत सारे हैं, ठीक है ना। छोटी कंपनीज होती है ना तो उसमें नेगेटिव पॉइंट्स रहते हैं, ठीक है ना। नेगेटिव पॉइंट्स बहुत ज्यादा रहते हैं काफी सारी कंपनी में, किसी में नहीं रहते। तो 100% प्लेजिंग एक सिग्नल है कि ऐसे शेयर में शायद एंट्री ना की जाए। पर यहाँ पर हम देखेंगे इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न तो आपको पता चलेगा 55% शेयर है जो प्रमोटर्स के पास है, ठीक है ना। एफ आई के पास 16% के शेयर है, बहुत ज्यादा हिस्सेदारी सितंबर 2022 में बढ़ाते हुए नजर आए हैं। गवर्नमेंट के पास ना के बराबर है, पब्लिक के पास देखोगे 28% के शेयर है। तो यहाँ पर जो 55% शेयर है वो प्लेस करके रख रखे है। क्या ये गलत बात है? ठीक है ना, गलत प्लेजिंग गलत है सही है उसका डिसीजन हम नहीं ले सकते, वो हम कह भी नहीं सकते। अगर कंपनी अच्छा काम कर रही है, प्लेज रख रखे है, ठीक है, क्योंकि छोटी कंपनी है और इतना बड़ा बिजनेस यहाँ पर फैला रखा है, तो कहीं ना कहीं प्लेज करके लोन लेके काम में लगा के वो काम करते रहते हैं, इंटरेस्ट चुकाते रहते हैं, और धीरे धीरे करके अगर जैसे ही बिजनेस और बड़ा हो जाएगा तो प्लेजिंग भी अपने शेयर को प्लेज को छुड़ा भी लेंगे, ठीक है ना। और जो प्लेज होते हैं या तो एच एन आईज या बड़े बड़े डी आईज एफ आईज के साथ में रहते हैं, तो इसे भी हमें यहाँ पर भूलना नहीं है, ठीक है। तो N S R direct P Mauritius L I C इन्होंने यहाँ पर शेयर लेके रखे हैं। तो अब बात करते हैं यहाँ पर फंडामेंटल की और आगे। तो कंपनी की बात करोगे तो कंपनी यहाँ पर आप देखोगे अच्छा खासा परफॉर्म कर रही थी, बीच में थोड़ा सा डल हो गया था, फार्मा के सारे शेयर ही डल हुए थे, बट अभी आप देखोगे ना यहाँ पर क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे यहाँ पर देखिए हाईएस्ट एवर सेल्स है।
एज वेल एज यहाँ पर एक साल पहले घाटा था और एक साल एक क्वार्टर पहले 35 करोड़ का प्रॉफिट था, तो क्वार्टरली बेस पर थोड़ा सा कम परफॉर्मेंस दिया है just because of expenses, but yearly base पे घाटे से प्रॉफिट में आ गई है, ठीक है। एज वेल एज यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर तो कंपनी जो जो नेट प्रॉफिट था जो घाटे में था 22 करोड़ के, वो एक करोड़ का प्रॉफिट में आ गया है। तो कंपनी क्या है, घाटे से प्रॉफिट में यहाँ पर आ गई है। ये एक क्या है, अच्छी बात मैं इसे मानूँगा, ठीक है ना। ज्यादा यहाँ पर और चीजें नहीं देखते, बट सही यहाँ पर देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। मार्जिन भी देखोगे तो मार्जिन भी अच्छे खासे यहाँ पर आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। बट रिस्की है शेयर, इस चीज को याद रखना है, क्योंकि कभी भी बीच में घाटा आ जाता है, कभी प्रॉफिट आ जाता है, फिर घाटा आ जाता है, फिर प्रॉफिट आ जाता है। Just because of what, just because of यहाँ पर हम बात करें बोरोइंग की वजह से कंपनी ने बहुत ज्यादा बोरोइंग ले रखी है। बट अच्छी चीज ये है कि 2021 से ट्राई कर रही है बोरोइंग कम करने की, ठीक है, जो कि पहले बीच में कम करी थी, फिर बढ़ा दी, फिर यहाँ पर कम करी है। और अब आ, देखोगे तो 860 से 750 और 750 से 681, तो 200 करोड़ के आसपास पिछले एक साल में यहाँ पर, एक से डेढ़ साल में यहाँ पर इन्होंने अपना लोन कम किया है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंटिन्यू बढ़े हैं, थाउजेंड करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, ये पॉजिटिव बात है। 78 करोड़ रुपीस वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं, ये इसके बिजनेस को कहीं ना कहीं हमेशा बूस्ट देता रहेगा। और जिस सेगमेंट में कंपनी काम कर रही है, API, formulation as well as capsule बनाने का जो काम है, ठीक है ना, ये क्या है, चलने वाला, हमेशा चलने वाला, जिंदा रहने वाला काम है। 20 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है। ईयरली बेस पे परफॉर्मेंस की बात करें तो कोई खास परफॉर्मेंस यहाँ पर नहीं है, बल्कि नेगेटिव भी परफॉर्मेंस कहूंगा, बट कंपनी आगे चल के सुधर सकती है, कंपनी आगे चल के अच्छा खासा काम कर सकती है। बट पॉजिटिव चीज क्या होती हुई नजर आ रही है वो दिखाता हूँ। जो कंपनी यहाँ पर डेढ़ सौ डेढ़ सौ करोड़ का यहाँ पर बोरोइंग दे रही थी ना, जो यहाँ पर इंटरेस्ट पे कर रही थी हर साल, वो यहाँ पर अब होके 75 हो गया है, ठीक है। और ये धीरे धीरे जैसे ही कम होगा तो याद रखिएगा ये जो प्रॉफिट का रेशो है ना, ये दोबारा बढ़ता हुआ नजर आएगा। सेल्स का रेशो धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, धीरे धीरे बढ़ जाएगा, बोरोइंग कम हो जाएगी, ठीक है। एक्सपेंसेस पे थोड़ा सा ये कंट्रोल करेंगे, चीजें निकल जाएगी। फिर ऐसे शेयर यहाँ पर पीछे मुड़ के देखते नहीं है, याद रखिए। ऐसे ही शेयर है जो दस दस गुना फिर होते हुए नजर आते हैं। कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न से रिलेटेड हमने बात कर लिया, एफ ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देख सकते हैं, जब शेयर भागता है तो भागता है, जब गिरता है तो गिरता है। तो उस चीज को मैं हमेशा ही कहता हूँ, जब आप छोटे शेयरों में काम कर रहे हो ना तो पाँच से दस परसेंट से ज्यादा यहाँ पर लॉस मत लीजिए, ठीक है ना। अगर नहीं हो रही, अगर ऊपर दोबारा जाएगी तो दोबारा खरीद लीजिएगा, क्या हुआ पाँच परसेंट का लॉस होगा, बट अच्छी चीज होगी तो बाउंस बैक करेगी, ठीक है, तो पाँच परसेंट भी कवर कर देगी और अच्छा खासा भागेगी भी। तो हाईएस्ट एवर ये शेयर चौवन पचपन पे भागा है, ठीक है। अभी बात करें तो चालीस पैंतालीस रुपए के आसपास है और अभी यहाँ पर छब्बीस पे चल रहा है। तो क्या शेयर में ताकत है, तो रिजल्ट को देख के नेगेटिव से पर पॉजिटिव की तरफ आया है, ठीक है। लगभग यहाँ पर सेवेंटी एट करोड़ रुपीज यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में खर्च कर रखे है, बोरोइंग कम हो रही है। ये सब चीज बता रही है कि शायद फार्मा ऑलरेडी अच्छा चल रहा है और ऐसे छोटे छोटे शेयर यहाँ पर परफॉर्म करके दिखा सकते हैं। क्या बाइंग करना चाहिए, सेल करना चाहिए, उसको वो की कोई रिकमेंडेशन नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की हेल्प लेनी है, बट हम टेक्निकल से रिलेटेड बातें करते हैं। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए, वीडियोस को जाके देखिए, सीखिए, सीखेंगे पैसा बनेगा। इन नंबरों को नोट कर लीजिए। किसी को साथ में काम करना है, पोर्टफोलियो बड़ा है, चार लाख, पांच लाख, पचास लाख, एक करोड़, कॉन्टेक्ट करें, साथ में काम करें, पैसा डेफिनेटली बनता हुआ नजर आएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर चीजों से रिलेटेड। तो यहाँ पर देखिए, आ, सबसे पहले एक अच्छी खासी गिरावट होती हुई नजर आई, फिर भागा, फिर एक गिरावट होती हुई नजर आई। कंपनी ऑलरेडी अच्छा खासा परफॉर्म कर रही है। टेक्निकल व्यू की बात करूँ, टेक्निकली ये शेयर थोड़ा सा मुझे अच्छा नजर आता है, ठीक है। अब बात करते हैं रिस्क की, तो सबसे पहले रिस्क की बात कर लेते हैं। अगर कोई यहाँ पर पोजीशन बनाता है, ठीक है, तो रिस्क में इक्कीस रुपए का स्टॉप लॉस, ठीक है, तो ये ज्यादा बड़ा हो जाएगा, लगभग बीस परसेंट हो जाएगा। बट मैं आपको इतना बड़ा स्टॉप लॉस नहीं कहूंगा, ठीक है, और ना ही मैं आपको कहूंगा कि अभी एंट्री लीजिए, ठीक है। आपको एंट्री लेनी है, एंट्री लीजिए, जब ये इस लाइन के ऊपर चलना शुरू कर देना तब एंट्री लीजिएगा, और एक से दो रुपए का स्टॉप लॉस रखिएगा, मतलब क्या हो गया, पांच से दस परसेंट का आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा, ठीक है। और जैसे ही ये शेयर भागेगा तो सबसे पहला लेवल है थर्टी वन का, ठीक है, थर्टी वन का लेवल क्रॉस किया तो उसके बाद शेयर यहाँ पर फोर्टी टू तक जाएगा, ठीक है, जो कि यहाँ पर इसकी बुक वैल्यू फोर्टी सिक्स के आसपास है भी, ठीक है, फोर्टी सेवन के आसपास, तो बुक वैल्यू भी के पास भी जाएगा, ठीक है, बुक वैल्यू के पास जाएगा तो यहाँ पर आपके पैसे ऑलरेडी डबल हो जाएंगे, ठीक है। और धीरे धीरे करके यहाँ पर इसने हाई भी बनाया था सिक्सटी रुपीज का, वो हाई भी क्रॉस होता हुआ नजर आएगा। और अगर इस शेयर को टाइम दोगे, ठीक है, और इस शेयर ने थोड़ा सा परफॉर्म किया, इनके प्रमोटर्स ने परफॉर्म किया, तो ये शेयर यहाँ से दो सौ रुपये भी आने वाले एक डेढ़ साल दो साल में फिर दिख जाए तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। शेयर की तरफ नजर बना के रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर तीस रुपए का लेवल जब क्रॉस करेगा तो दो हज़ार छह का लेवल ये क्रॉस करेगा। तो ऐसे जब बड़े-बड़े लेवल निकलते हैं तो पैसे बनते हुए नजर आते ही है। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की और खुद की स्टडी करिए, ठीक है ना, खुद का एनालिसिस करिए और खुद की ड्यू डिलीजेंस करिए, तभी जाके चीजें समझ में आएगी। और वो कैसे कर सकते हो, या तो सीखिए वीडियो से, वीडियो से के अलावा अगर किसी को बारीकियां सीखनी है तो आपके लिए नंबर है ही, नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो, कोर्स कर सकते हो, सीख सकते हो, साथ में काम कर सकते हो। टाइम नहीं है तो यहाँ पर हमारे साथ काम करके आपको चीजें पता चलती रहेगी, आप बेचते रहना, खरीदते रहना, पैसा बनता रहेगा। So thank you so much, God bless.